Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बड़ी बड़ी खबरें मार्केट में निकलती आ रही हैं। आज जो खबर आई है वो Amazon और रिलायंस के ऊपर है। अब आप कहोगे कैसे? Reliance Industries लिमिटेड जियो को न केवल डिजिटल प्लेटफॉर्म बल्कि ऑलराउंडर बनाना चाहता है। उस डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज करके बहुत बड़े बिजनेस को कैप्चर करने की कोशिश कर रहा है और वहीं Amazon इंडिया में अपने पैर पसारने के लिए बहुत सारी चीज़ें कर रहा है। तो Amazon या रिलायंस कोई भी अगर इस शेयर को खरीदेगा, जो खबर आ रही है, तो इस शेयर में बड़ा धमाका यहाँ पे हो सकता है। उधार तले दबा हुआ है, उस उधार के चक्कर में यहाँ पे स्टेक बेचने की बात हो रही है। तो देखते हैं इसके बारे में डिटेल में थोड़ा सा। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और demat account के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको लिंक दिए हुए हैं। जी हाँ, आपने जरूर देखा होगा Big Bazaar, आपने जरूर देखा होगा, शॉपिंग करने जरूर गए होंगे Big Bazaar नहीं तो इजी डे, घर घर में के आसपास जो है इजी डे होता है, पड़ोस की दुकान जिसको कहते हैं। उसके अलावा बहुत सारे इसके अंदर जो है ये फ्यूचर रिटेल ग्रुप यानी कि Kishore Biyani जी की ये कंपनी FBB food hall, ये बहुत सारे ब्रांड्स इसके अंदर है। Big Bazaar जिसमें मेजर जो है ब्रांड इसके अंदर आता है। अब बात खबर ऐसी निकल के आई और ये आज की डेट की खबर है, future retail plan stake sale. अब ये अपने स्टेक को बेचने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पे किसके साथ बातें चल रही है जरा देखिए। फ्यूचर रिटेल का जब नाम आता है तो भाई Kishore Biyani जी फाउंडर हैं पूरे Future Group के, और उसकी जो फ्लैगशिप है रिटेल फर्म है वो है Future Retail. और यहाँ पे रिलायंस भी रिटेल सेगमेंट में, रिलायंस के आपने देखे होंगे बहुत सारे रिलायंस मार्ट्स हैं, उसके अलावा Reliance Retail में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। और भाई फ्यूचर के ग्रुप के ऊपर जो अभी जो उधार है उसको चुकाने के लिए अपना हिस्सेदारी बेचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन खरीदने के लिए बहुत सारे लोग तैयार हैं। अभी जो माना जा रहा है कि डिस्कशन किसके किसके साथ हो रही है, Reliance Retail के साथ, Amazon के साथ और समारा कैपिटल के साथ ये डील अभी चल रही है। ऐसा जो है ये economicstimes.com की जो है रिपोर्ट मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे जो अभी निकल के आई है। और Prem ji already own 6% stake in Future Retail, while Amazon के पास ऑलरेडी 3.2% होल्डिंग है। इस चीज को ध्यान रखें, Amazon के पास पहले ही होल्डिंग है, तो Future Retail भी चाहेगा अगर Amazon ही ले तो ज्यादा बेटर है क्योंकि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है। बट बात वही है, जहां पैसा मिलेगा वहां जो है Future Retail को जाना पड़ेगा। अच्छा पैसा जहां पे मिलेगा भाई Reliance Industries कहेगा नहीं Amazon से ज्यादा डील। अब जद्दोजहद होगी, दोनों के बीच में जंग होगी, तो फायदा Future Retail को होगा और जिसके हाथ ही जाएगा वो फायदा लेने की बाकी कोशिश करेगा। फिलहाल Future Retail अगर आप देखो तो बहुत सारी कंपनीज यहाँ पे Future Retail की हैं जिनके ऊपर उधार है। फ्यूचर enterprises, future consumer debt देखिए, फ्यूचर एंटरप्राइजेज के ऊपर 6000 करोड़ से ऊपर का डेट है, फ्यूचर कंज्यूमर के ऊपर 800 करोड़ का डेट है, फ्यूचर सप्लाई चेन के ऊपर डेट है, और इसके अलावा Future Retail के ऊपर अच्छा खासा डेट है। जरा देखिए ये खबरें निकल के आ रही है और Amazon तो बहुत टाइम से इसके ऊपर जो है काम कर रहा है। देखिए future retail plan stake sale in talks with Premji Invest. और उसके अलावा आप देख सकते हो कि मई के महीने में भी ये खबर आई थी कि Amazon डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट प्लान कर रहा है Future Retail के अंदर। देखते हैं क्या कुछ हुआ है। उसके अलावा अगर बात करते हैं तो कई सारी जो प्रॉब्लम्स भी हैं बीच में भी। डायरेक्टली Amazon बाहर की कंपनी है, Reliance Industries के लिए ज़्यादा बेटर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए। ये देखिए Future Retail की अगर मैं डिटेल देखूँ तो 6000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, ये Big Bazaar की कंपनी की बात हो रही है देखिए। और यहाँ पे डेट कंपनी के ऊपर 3800 करोड़ का है, बड़ा डेट। अगर आप देखोगे गिरवी रखे हुए शेयर्स भी बहुत ज्यादा है। कंपनी फंडामेंटल्स देखोगे तो आपको लगेगा यार हो क्या रहा है ये इतनी, लेकिन न्यूज के बेसिस पर अब न्यूज आई है तो भाई Amazon और किसका Reliance Industries जैसी कंपनीज का नाम आ गया है। तो आपने देखा होगा Reliance Industries में जब स्टेक सेल की बात आई थी, जियो में फेसबुक का नाम आया था तो कैसे शेयर उछला था। इसी तरीके से यहाँ पे भी नाम आ रहा है। और एक चीज को ध्यान रखें, ऑलरेडी Amazon यहाँ पे 3.2% की होल्डिंग बनाए हुआ है। अब एक नजर देखते हैं यहाँ पे किस किस की होल्डिंग है, कितनी होल्डिंग है, उस पर फोकस करते हैं। अब इस पॉइंट को अगर आप ध्यान देंगे, देखिए म्यूचुअल फंड के 35 म्यूचुअल फंड इंस्टीट्यूशन ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी कर रखी है। कितनी इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर देखेंगे, 35 में इनके पास हैं 2 करोड़ 63 लाख शेयर्स, यानी कि 4.87% की होल्डिंग है। इसके अलावा और भी थोड़ा बहुत L&T mutual fund है, फिर वेंचर कैपिटल्स हैं, तो इस तरीके से इन्वेस्टमेंट। और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर की बात करें तो 117 ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जिनकी 11.67% की होल्डिंग है और 6 करोड़ शेयर्स इनके पास Future Retail के हैं। क्या छोटे इन्वेस्टर्स के पास भी इसके शेयर्स हैं? क्योंकि इंश्योरेंस कंपनीज में देख पा रहा हूं 18 इंश्योरेंस कंपनीज ने बहुत कम शेयर्स खरीद के रखे हैं। और अगर मैं बात करूं छोटे इन्वेस्टर यानी कि रिटेल इन्वेस्टर की, तो retail investor 56,000 retail investor 56,000 retail investor ने यहाँ पे 1 करोड़ से ज्यादा शेयर्स ऑलरेडी खरीद के रखे हैं, 2.12% की होल्डिंग है। और 22 ऐसे इन्वेस्टर हैं जो 2 लाख से ज्यादा लगा रखे हैं, जिन्होंने 73 लाख शेयर्स उनके पास भी है, 1.35% की इनकी भी होल्डिंग है। अब आप कहोगे यार ये तो बहुत ही जबरदस्त है। तो ये आपने पूरी ओवरऑल होल्डिंग डिटेल देखी यहाँ पे Future Retail की। अब बात आती है कंपनी के रेवेन्यू की, प्रॉफिटेबिलिटी की। जरा इन नंबर्स को देखिए आप। अगर मैं बात करता हूं खाली देखिए रेवेन्यू की, देखिए रेवेन्यू 2012 में 1500 करोड़ था, 2300 करोड़ हुआ, 1700 करोड़, 6800 करोड़, 17,000 करोड़, 20,000 करोड़, 22,000 करोड़। तो रेवेन्यू तो बहुत अग्रेसिवली बढ़ा है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में ये लॉसेस देखिए स्टार्टिंग में कभी प्रॉफिट कभी लॉस, तो इतनी कंसिस्टेंसी अभी दिखाई नहीं है। इजी डे और आपका Big Bazaar, ऐसे ऐसी चीजें इसके नाम पे है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी अभी कंसिस्टेंट, लास्ट के दो टाइम पे ये प्रॉफिटेबिलिटी 700 करोड़ से ऊपर है, लेकिन कंसिस्टेंसी मुझे नहीं दिखी। अब मैं टेक्निकल एस्पेक्ट पे आपको इस शेयर को दिखाने की कोशिश करूंगा। ये मंथली चार्ट है, जरा ध्यान दें। स्टॉक अपने ऑल टाइम लो के पास है। ये देखिए 125 रुपए से लेके 75 रुपीज तक अभी कुछ टाइम पहले ये गया था। इतने नीचे ये शेयर गिर गया और कहां से गिरा आपको यकीन नहीं होगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट में जैसे जब किसी ने आपको स्टार्टिंग में कहा होगा कि Big Bazaar का शेयर है, Big Bazaar का शेयर है, और ये शेयर गिरता रहा। लेकिन अगर आप जरा सोचिए, आपने खाली फंडामेंटल, आपने कहा होगा नहीं यार नाम के बेसिस पे गए होंगे, तो देखिए किस तरीके से इसमें करेक्शन आई है, किस तरीके से गिरावट आई है। 650 रुपए से शेयर 75 रुपीज तक आ गया। देखिए स्टॉक मार्केट में जब पैसा गवाते हैं ना लोग, यही रीजन है। ये स्टॉक कंप्लीटली डाउन ट्रेंड में है और अगर आप इसमें बीच में डिप्स में इन्वेस्टमेंट करने की सोचोगे तो क्या होता है देखिए, इसीलिए कहा जाता है कि always invest in up trend. जब डाउन जाए, जब बुरा टाइम आए तो भाई देखिए किस तरीके से सिचुएशन आई है, प्रॉफिट बुक करो। देखिए जब तक यहां से सिचुएशन थी आपको बहुत सारे मौके मिले, लेकिन एक बार स्टॉक जो डाउन ट्रेंड में चला गया उसके बाद इन्वेस्टमेंट का आप, मुझे लगता है कि देखिए बहुत ही खतरनाक, ये देखिए ये आपके लिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी मंथली लेवल पे। ये छोटी छोटी एक बड़ी कैंडल, फिर पीरियड ऑफ रेस्ट छोटी कैंडल, अगर आप इनको देखोगे तो अपॉर्चुनिटी बहुत ही खतरनाक अपॉर्चुनिटी होती है ये। और ये अपॉर्चुनिटी ग्रैब करनी आपको तभी आएगी जब आपको बेसिक्स आएंगे टेक्निकल के। तो एंट्री एग्जिट के लिए टेक्निकल से बढ़िया चीज कोई होती नहीं है, कितना भी स्ट्रॉन्ग शेयर क्यों ना हो। आप देखिए ये ब्रेकआउट है, किसी ने अगर इस ब्रेकआउट को प्ले किया होता तो कितना बढ़िया उसने रिटर्न लिया होता। ये मान के चलिए ये ब्रेकआउट का लेवल 175 के पास था, यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद एंट्री करके स्टॉक गया 650 के लेवल तक कुछ ही महीनों के अंदर। और ये ब्रेकआउट प्ले क्या होता है 275 का, देखिए कहां तक गया है। उसके बाद एक बार डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है तो आप देखोगे आपको लोअर हाइज लोअर लोज की सीरीज बनती दिखेंगी और पेन आपको सामने दिखेगा। इसका मतलब पेन इतना खतरनाक पेन है, और अगर आप टाइमली प्रॉफिट बुक करके या लॉस बुक करके इसमें से नहीं निकल रहे हो तो मतलब आप सीधे सीधे फंस रहे हो। सिचुएशन देखिए, जो हम बात करते हैं बार बार बुलिश क्रॉस बियरिश क्रॉस की बात करते हैं, उसको आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। इसीलिए मैं रिटेल इन्वेस्टर से कहता हूँ कि भैया कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो, मजबूती दिखे, अप ट्रेंड दिखे, तभी उसमें जाना चाहिए। ये हालत देख सकते हो आप यहाँ से। रिटेल इन्वेस्टर जनरली इन चीजों को थोड़ा सा अवॉइड करता है, समझने की जो लर्निंग वाली चीजें होती हैं इनको अवॉइड करने की कोशिश करता है। देखिए क्यों? क्योंकि उसके पास टाइम नहीं है, और अगर टाइम नहीं है, आप एनालाइज नहीं कर सकते चीजों को खुद। मुझे लगता है कि अगर खुद आप एनालाइज नहीं करते हो चीजों को तो मतलब आपको स्टॉक मार्केट से थोड़ा दूर ही रहना चाहिए। एनालाइज कीजिए, समझिए चीजों को। पर्सनल लेवल पर मैं कहूंगा कि भैया एक नजर आपको इतनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग जरूर बनानी चाहिए आप किसी भी शेयर को खरीद रहे हो तो। ये देखिए पीक ऑल टाइम हाई, लोअर हाई बना, बेस फिक्स था, लेकिन ये बेस यहाँ पे हल्का सा टूटा, फिर देखिए लोअर हाई बना, लोअर लो बन गया। देखिए लोअर हाइज लोअर लोज बनते गए और स्टॉक देखिए धराशायी होते गया। उसके बाद ये जो बेस था वही आपका रेजिस्टेंस का काम करने लग गया 475। फिर देखिए नीचे गिरा और नीचे आया, और एक बार जो मैंने आपको क्रॉस बताया था, एक बार ये क्रॉस बनाया, दोबारा पॉजिटिविटी आई नहीं। देखिए हर बार ये शेयर 50 EMA हल्का सा ऊपर हुआ, जस्ट प्राइस का स्लिप, मजबूती आई नहीं। इसीलिए मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर से कहता हूं कि आप वीकली चार्ट्स को फॉलो कीजिए, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट्स है। अब देखिए यहां से जब 375 से गिरा तो ऐसा गिरा है कि सीधे 50-60 रुपए के लेवल पे गया है, जरा सोचिए। अब फिलहाल जो है ये न्यूज के चक्कर में अभी कुछ दिन ये जंप ले सकता है, और देखिए ऐसा गिरा है कि आपको निकलने का मौका ही नहीं मिला होगा। देखिए लोअर सर्किट बिल्कुल धराशायी हो गया शेयर। अब देखिए upper circuit lower circuit situation कुछ इस तरीके से है, बट अब Amazon का नाम जुड़ रहा है, Reliance Industries का नाम जुड़ रहा है, तो शेयर फिर से उछाल इसमें देखने को मिल सकता है। बट फिलहाल जो है फंडामेंटली काफी वीक शेयर अगर मैं कहूं, हाँ न्यूज बेसिस पे, स्टेक सेल के बेसिस पे जंप जरूर Future Retail में आ सकता है। और अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात हो, जो कोई वैसे अगर थोड़ा बहुत माल खरीदना चाहता है रिस्क के बेसिस पे, वो इंपॉर्टेंट चीज है। अदरवाइज फंडामेंटल्स बिल्कुल गए गुजरे हैं। टेक्निकल्स बस न्यूज के बेसिस में मैं बात कहूंगा कि इसमें उछाल आ सकता है। टेक्निकल लेवल पर अगर आप देखोगे तो हाँ आवरली चार्ट आपका पॉजिटिविटी शो कर रहा है, हल्का सा प्राइस स्लिप हुआ, कंसोलिडेट हुआ हो रहा है नियर। अगर आप ट्रेड लेना चाहते हो शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से तो बढ़िया है, क्योंकि आपके पास स्टॉप लॉस 96 का रेडी है। ये देखिए, चलिए ये अपडेट था यहाँ पे Future Retail के बारे में, और धमाका जरूर करेगा अगर यहाँ पे किसी ने Reliance Industries का नाम आ गया जो आएगा तो ये ऐसा उछलेगा उसके बाद पूरी न्यूज बेसिस पे। वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और आप क्या सोचते हो कमेंट के थ्रू जरूर बताएं स्टॉक के बारे में और इस डील के बारे में। Thank you for watching the video.